नमस्कार साथियों स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल यूए यू लर्नर्स पर और ये फ़ल लर्णिंग की जर्देशन ऐसे ही जारी रहेगी कि पुना मुलकात हुई है तो पहले तो मैं आप सभी को बढ़ाई देना चाहता हूँ पचास सब्सक्राइबर की फैमली तो हो ही चुकी है और इसके लिए जिसने जिसने पीयोगदान दिया उसको मैं तहे दिल से धन्यवाद देता हूँ इस वीडियो में मैं आपको प्रिछवी के अंदल ने जाने वाला हूँ आपको एक कैमरे के रिकार्डिंग से जो माइनिंग होती है जिससे हम चल पा रहे हैं ऐसा इसलिए मैं कह रहा हूँ क्योंकि पेट्रोल जैसे चीजे हम खूद की माइनिंग करके ही लिकाल से मैं यह जो प्रिट्रोल की सर्च में वह रहा गया था लेकिन होता है ऐसी ही रिसर्च होती है तब ही प्रिट्रोल जैसे चीजों को और जो और सी मिरंडल्स प्रिट्वी के अंदर तब हुए हैं जिसे हम जी औलोगी में बढ़ते हैं तो उसको आप आज इस प्रोर कर पा रहे अपनी जो सबसे जाता वाली छमता है उसे लगा तर इसे स्टेयर कीजिए और ये बहुत ही धांसो वीडियो होने वाला है ये डिजिटल हावर्स हैं इसे एक सही दिशा में मुलने का प्रयास कर रहा हूँगा जो भी 50 जबन लोग है चलिए अब फर्जी की बगयती से पढ़ जो आज मैं आपको दे रहा होने वाद इस वीडियो में उसके बारे में कुछ चांगारी में बताथा तेखिए मैं आज आपको माइनिंग का इस वीडियो दिखा हूँगा बहुत बहुत किया गया है बहुत है अब जबिके अंदर किसी मिर्णर के खुज में बनाएं गए चोटे से दाया मीटर के गड़े को कहते हैं और उसे में कोई मसीन कोई खैमरा लेकर लेकिन रिकार्टिंग तो देख लेंगे फिर वही फर्जी बात होगी कि मैं आपको कोई क्वाल्टी टाइम नहीं देखा रहा हूँगा तो उससे पहले उससे पहले मैं आपको कोई वीत्रव अपने नियूंतम सताही छेत्र को प्रदान करने का प्रियास करता है और इसका इपलोजिक है प्रिश्चतनाव तो कि मैंने वीडियो डाला है और डिस्क्रिप्शन में लिंक के देदूंगा कि प्रिश्चतनाव क्या है तो कोई वीचिक अगर बोलिये है तो प्रिश्चतनाव उसमें काम करेगा लेकिन वो द्रव होना चाहिए देखिए द्रव अभी तो नहीं है प्रिदिवी आप कहेंगे लेकिन द्रव है प्रिदिवी जैसे आप किसी सेव को एक स्लाइस काटते हैं छोटा तुकडा काटते वैसे है यह प्रिदिवी की अगर बना सकता हूं कि अधिर रसना क्या है कैसे है लेकिन इस समय में आपको सिर्फ माइन से रिलेटिव कुछ चीजे बताना चाहता हूं तो मैं उसको बात में बना जूँगा लेकिन इस तर इस समय में थोड़ी सी आपको समझदे देता हूं ताकि आपका क्वालिटी टाइम है तो मैं आपको उस क्वालिटी टाइम को दे सकूँ तो प्रिदिवी की जो अंध्रिक संग्रतना है उसे मुखता तीन लेयर्स में ट्रिवाल्ट गया है और सबसे पाहरी बाहरी लेयर को कहा जाता है णि ये तीन मुख्यलेयत थे हैं इसके बाद में कई दिवीजन में बाटा गया है उसका आधार ये ठाकि कहां से प्रिदिवी कहां से तक थोस थोड़ी सी जाना में जो मैगमा निकलता है आप जॉनम उपी देखते हैं वो और मैं यहां से एक चीज अब बता देता हूं आपको कि जो प्रिधिवी की उपरी स्ता है वो कई प्लेट से बनके बनी है और प्लेट ऐसे समझे कि आप जो है किसी भगोले में पानी रखें हैं और इसी के ऊपर कोई कागस का तुकड़ा डाल दिने हैं हरा कि कागस का तुकड़ प्रिधिवी दरारे नंती है और यहीं से निकलता है वह तो मैगमा जो जॉला मुखी थां थां से फूटती है उसका भी में एक वीडियो आपको चला दे रहा हूं पहुत ही अंतलब एक दम निचोर दो रहा हूं आपको इस वीडियो में और आप से जरूर किजिए कर दिखिये वीडियो को कैसे यह थां थां फूत रही है अंगारे और यह घां से निकल रहा है यह प्रश्ण से निकल रहा है और क्यों निकल रहा है क्योंकि दो फ्लेटें कोलाइड कर रही है आपस में एक दूसरे से कोलीजन हो रहा है इसलिए यहां पर जो है लावा निकल रहा है थां तेखी किती तेजी से आता हुआ यह लावा और फू तो वह है आपको तो बहुत से चीजें आपके सामने चार ही और आप सीख रहें तो अब देखिए भगवान ने जो इक माइनिंग करते हैं जो सबसे बड़ा गधा अभी तक का है वो है प्रसांत सावगाने पैस्पिक सी में वह मेरियाना करत और वह इतना बड़ा है कि आपको अगर उसमें पूरा दूनिया में देखिए उसको बालते हैं उसकोड भादने वाला नहीं है अजार सालों में जाके घरिता तो इतना बड़ा है तो तो उसी आपको असरों में है अरविया इसका बज़िया हिए और एक होडय व्या चुई मे अब यह सारी बाते हो गई हैं तो अब हम आपको माइनिंग के बारे में बताते हैं और फिर वीडियो दिखाते हैं यह रिकार्डिंग प्रिथवी पर बनाए गए गट्थे की है बूर हूल की है जिसकी गहराई 90 मीटर तर हम प्रिथवी की सता से 90 मीटर नीचे चल रहे हैं एक पुराने घरन साला में जैसा की आप देख रहे हैं यह पानी और खनन के दोरान गिरे टुकडों से भरा हुआ है किनारे पर आपको गाढ़े रंगी पट्टियां दिख रहे हैं यह कारबन की पदार्थ की अधिक्ता के कारण है जबकि हलके रंगी पट्टियां बालू से बने चट्टान की हैं आपको हम यह भी बता दें कि इस गढ़े की ब्यास मतलब चोड़ाई 400 मिली मीटर की है अगर आप नोटिस कर रहे हो तो जो किनारे के बनी दरारे हैं वो खनन के दोरान बनी हुई है और यह खनन का सूचक है आपको हम यह खनन का सूचक है यह खनन साला पूर्णत्या काली है और पदार्धों से भरी हुई है और अब हम अपने डिस्टिनेशन मतलब घंतब्वे पर पहुँच गए और यह पूरी प्रक्रिया उर्जा के भंडार को आंकिलित करने में प्रयोग की जाएगी और अनतधा साथियों यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल सब्सक्राइब करें धन्यवाद